मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन। इसके वास्ते निसार है मेरा तन मेरा मन। ऐ वतन ऐ वतन ऐ वतन, जाने मन जाने मन जाने मन। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti पर। और दोस्तों मैं हूं बिपिन यादव। आज दोस्तों चलिए Geometry को आगे बढ़ाते हैं और पार्ट आठ बनाते हैं। दोस्तों Geometry में, Geometry यानी ज्यामिति रेखा गणित में हम आपको अभी पढ़ा रहे थे triangle, T R I A N G L E triangle, यानी कि हम पढ़ा रहे थे त्रिभुज। त्रिभुज का सात वीडियो हो चुका है। बहुत बड़ा वीडियो नहीं होता है, टी ट्वेंटी मैच की तरह होता है। और आप सारी वीडियो को अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, लिखा हुआ होगा Geometry और त्रिभुज लिखा हुआ होगा, उस प्लेलिस्ट में जाकर सारी वीडियो को देख लीजिएगा। मैं नीचे प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, एकदम शुरू से पार्ट वन से देखेंगे ना सब कुछ समझ में आएगा। और आज भी समझ में आएगा। Geometry में आपको कुछ भी ना आता हो फिर भी आज जो मैं बताने वाला हूं जिस टाइप को, वो सारे टाइप के सवाल आपसे बनेंगे पक्का। आइए, तो हमारा आज का जो क्लास होगा ये पार्ट, पार्ट आठ होगा। पार्ट कितना होगा? आठ। सात पार्ट हो चुका है। तो भैया आज हम आपको क्या पढ़ाने वाले हैं? आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं कि मान लीजिए कि कोई त्रिभुज है, कोई भी त्रिभुज हो, और इस त्रिभुज के एक कोण के समद्विभाजक, एक कोण के समद्विभाजक का क्या मतलब? इस कोण के समद्विभाजक का यह मतलब हुआ दोस्तों कि अगर इधर x degree कोण बना दिया तो इधर भी x degree ही बनाएगा। नहीं समझे? समझ गए होंगे। अगर इधर 50 तो इधर भी 50, इधर 30 तो इधर 30। कोण के समद्विभाजक कोण को दो बराबर भाग में बांटता है। अब क्या करता है कि समद्विभाजक रेखा जो आता है, मान लीजिए कि ये त्रिभुज ए बी सी हो और ये समद्विभाजक रेखा डी, इस कोण के समद्विभाजक रेखा कौन है? डी। अब ये क्या करता है कि इस सामने वाले भुजा को उसी अनुपात में विभाजित करता है जिस अनुपात में बाकी दो भुजा होती है। तीन भुजा है, सामना, सामने वाला भुजा उसी अनुपात में बट जाता है। मतलब यहां से लेकर यानी बी से लेकर डी तक का जो रेशियो होता है ना दोस्तों, वो रेशियो सी से लेकर फिर डी तक होता है। यानी कि बी से इस शीर्ष से चले समद्विभाजक रेखा के बिंदु तक और फिर इस शीर्ष से समद्विभाजक रेखा, यानी ये और ये का जो रेशियो इतना और इतना का जो अनुपात। अच्छा, अनुपात का मतलब बट्टा होता है, अनुपात का मतलब क्या होता है? बट्टा होता है। तो उसी तरह ये वाला जैसे इधर से लिए थे तो ये वाला लेंगे ए बी और इधर से लेंगे ए सी, ये हो जाता है दोस्तों। अब इसको पढ़ने से क्या फायदा है, अभी हम आपको क्वेश्चन करवाएंगे दो मिनट बाद, तो आपको समझ में आ जाएगा कि भैया इस, इस पर क्या क्वेश्चन बनेगा, क्या क्वेश्चन आता है एग्जाम में और पूछा जाता है। उसी तरह दोस्तों अगर ये त्रिभुज है, ठीक है, और इस त्रिभुज में ए बी सी तीनों शीर्ष है। अब अच्छा एक भुजा बाहर की ओर बढ़ा देते हैं, इस भुजा को बाहर की ओर बढ़ा दिए तो ये तो अंतः कोण है, लेकिन ये होता है बाह्य कोण। अब इस बाह्य कोण के भी जो समद्विभाजक होगा, इस बाह्य कोण के समद्विभाजक, ये थोड़ा टेढ़ा हो गया है तो दिक्कत नहीं मानिएगा, ठीक। यानी होगा क्या कि इस कोण मतलब इधर जितना कोण बनाएगा उतना इधर भी कोण बनाएगा, तो इस कोण के जो ये थोड़ा सा मैं ऐसे बना दूं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। हाँ अब देखिए, अब देखिए, अब क्या होगा, ये भुजा बाहर की ओर गया। अब यहां से बाह्य कोण के समद्विभाजक, इतना अगर एक्स है तो इधर भी एक्स, ई एक्स, ई एक्स तो इधर भी एक्स। ये जो बाह्य कोण के समद्विभाजक, ये तो अंतः कोण के समद्विभाजक यहाँ खींचे थे, इसी को आगे बढ़ाते तो फिर बाह्य कोण के भी समद्विभाजक होगा। अब क्या होगा कि ए बी और ये सी था, तो ये बाह्य कोण के समद्विभाजक डी। अब इसमें दोस्तों फिर वही बात होगा, आपको एक इस त्रिभुज में बी से लेकर कहां जाना है, डी तक। जैसे यहां बी से लेकर डी तक गए थे तो बी से डी तक, यानी ये समद्विभाजक रेखा जहां पर मिला है वहां तक, कहां पर मिला है यहां, तो बी से लेकर डी तक। और फिर जैसे सी से डी जाते थे तो उसी तरह सी से फिर डी, ये रेशियो जो होता है फिर यही दोनों भुजा के अनुपात में होता है, ए बी और ए सी के अनुपात में। अब हम आपको बताएंगे कि इस पर सवाल कैसा होगा और कैसा सवाल आपसे पूछा जाता है एग्जाम में। तो चलिए इस पर क्वेश्चन करते हैं ताकि ये टाइप हमारा क्लियर हो जाए। आइए दोस्तों, अपने सामने जो प्रश्न है कहता है त्रिभुज ए बी सी में ए डी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है और भुजा बी सी का डी पर मिलता है, बी सी को डी पर मिलता है। यदि बी डी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर साढ़े सात सेंटीमीटर, ए बी अनुपात ए सी क्या होगा। अच्छा, कहता है त्रिभुज ए बी सी में कोण ए का, ए डी जो है कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, और कभी कहेगा कोण ए का बाह्य द्विभाजक है। अभी दो तरह से बताए थे, अंतः कोण के समद्विभाजक और बाह्य कोण के समद्विभाजक बताए थे। तो देखिए इस बार आंतरिक, आंतरिक द्विभाजक है, कहता है कि त्रिभुज एबीसी, ये त्रिभुज हमारा एबीसी, और सवाल ये कहा है त्रिभुज एबीसी में एडी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, एडी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, एडी द्विभाजक इस कोण को बांटते आएगा और ये एडी हो गया, और इधर अगर एक्स तो इधर भी एक्स हो गया, अगर इधर 50 डिग्री तो इधर 50 डिग्री, इधर 30 डिग्री तो इधर 30 डिग्री। अब सवाल यह कहता है कि बी डी बराबर 5 सेंटीमीटर, बी से डी तक दिया है 5 सेंटीमीटर, और आगे कहा बी सी साढ़े सात, यानी यहां से यहां तक साढ़े सात। एक बात बताओ, यहां से यहां 5 है, इसको थोड़ा सा और हमको ऐसे बना देना चाहिए था त्रिभुज को। हाँ चलिए कोई दिक्कत नहीं। अगर यहां से यहां 5 है या यहां से यहां साढ़े सात, यानी यहां से यहां ढाई है, दो दशमलव पाँच ही है, क्योंकि पाँच और ढाई साढ़े सात हो जाएगा यहां से यहां तक। अब दोस्तों आपको पता है ना कि बी से लेकर जो समद्विभाजक कोण के समद्विभाजक रेखा आया है, बी से लेकर वहां तक, यानी बी से लेकर डी तक, और फिर सी से उसी बिंदु पर डी ए तक सी डी, ये जो रेशियो होता है ये सामने वाला भुजा उसी अनुपात में बंटता है जो अनुपात बाकी दो साइड का बच जाता है, यानी किसका किसका, ए बी और ए सी का। हमें बी डी का वैल्यू पता है 5 और सी डी, सी डी वैल्यू पता है ढाई और बराबर हमें और क्या दिया है, ए बी ए सी पूछा है, यानी ए बी अनुपात ए सी पूछा गया है। दोस्तों अढ़ाई से काटेंगे 5 को दो बार में तो दो बट्टा एक हो गया, ए बी बट्टा ए सी हो गया, जबकि हम यहाँ लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भैया, तो इसे हम लिख सकते हैं दो अनुपात एक, किसका वैल्यू, ए बी और ए सी का, ऐसे लिख सकते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले सवाल को। ये कौन आया लगे मन भाया, जिंदगी के पास मुझे कौन ले आया, हो रब्बा कोई तो बताए चैन होता है क्या, जैसा मेरा खो गया हो। सवाल नंबर 4 आ जाइए। कहता है त्रिभुज एबीसी में कोण ए का समद्विभाजक एडी भुजा बीसी को बिंदु डी पर मिलता है, और कहता है कि यदि बीडी बराबर 4 सेंटीमीटर, डीसी बराबर 5 सेंटीमीटर, एबी बराबर 6 सेंटीमीटर तो एसी होगा। इस बार त्रिभुज एबीसी में कोण ए का समद्विभाजक, इस बार तो ना कहा अंतः समद्विभाजक कि बाह्य समद्विभाजक, नहीं कहा तो अंदरे समझना है, बाहर का चर्चा जब भी होगा तो बोला जाएगा। कहता है, कहता है, ध्यान दीजिएगा, ए बी सी कोण ए का समद्विभाजक, इस कोण के समद्विभाजक, ये कोण के समद्विभाजक, अगर इधर एक्स डिग्री तो इधर भी एक्स डिग्री, ये ए डी हो गया, ठीक ठीक है। अब कहता है यदि बी डी बराबर चार सेंटीमीटर, यहां से यहां तक चार दिया है, डी सी बराबर पांच सेंटीमीटर, डी से सी तक पांच सेंटीमीटर दिया है, ए बी बराबर छह सेंटीमीटर, ए बी बराबर छह सेंटीमीटर दिया है। अब कहता है ए सी क्या होगा, ए सी पूछा है, ए सी ये वाला पूछा है। आपको पता है ना यहां से यहां तक और यहां से यहां तक का रेशियो, यानी चार बटा पांच जो होगा, यहां से यहां चार, यहां से यहां पांच, उसी तरह इस साइड से लिए है तो इस साइड लेना है, यानी छः बट्टा इस साइड वाला नीचे है तो इस साइड वाला नीचे लिखेंगे, यानी व्हाट, इसको ए सी निकालना है हमें। अब भैया क्या होगा, चार का आधा दो होगा, छः का आधा तीन होगा, और क्या ए सी से दो में गुना होगा तो टू गुना ए सी अब बराबर पाँच से तीन में गुना होगा, पाँच तिया पंद्रह। सुनिए ना, सुनिए ना, ये दो बट्टा में चला जाएगा, ए सी बराबर साढ़े सात हो जाएगा। पंद्रह को दो से डिवाइड करेंगे साढ़े सात, यानी ये वाली भुजा हमारा साढ़े सात हो गया। क्लियर है? चलिए, इतना बात आपको समझ में आ गया है तो आगे भी सब कुछ समझ में आएगा और बहुत ही आसानी से समझ में आएगा दोस्तों। थी हो रब्बा। पांच नंबर, सॉरी तीसरा सवाल आ जाइए। प्रश्न क्या क्या कहना है देखिएगा। कहता है कि त्रिभुज एबीसी में कोण ए का बाह्य समद्विभाजक एडी भुजा बीसी को बढ़े हुए बिंदु डी पर मिलता है। यदि बीडी बराबर साढ़े सात बीसी बराबर पांच है तो एबी अनुपात एसी क्या हो जाएगा। इस बार सुनिए, इस बार सुनिए, त्रिभुज एबीसी में कोण ए का बाह्य समद्विभाजक, ए सुनो क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, सुनो सुनो सुनो, ये कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में कोण ए का बाह्य समद्विभाजक, बाह्य समद्विभाजक, मान लो ये तो अंतः कोण है, बाह्य कोण इधर हो गया, ठीक है, ये बाह्य कोण इधर है, और जब बाह्य कोण इधर है तो इस बाह्य कोण के समद्विभाजक जहां मिल रहा है। अब कह रहा है कि ए डी भुजा बीसी को बढ़े हुए बिंदु डी पर, बीसी को बीसी भुजा के बढ़े हुए बिंदु डी पर, डी पर मिलता है, ये बाह्य समद्विभाजक मिलता है। अब बी डी बराबर साढ़े सात कह रहा है, बी से डी तक साढ़े सात कह रहा है, यानी यहां से लेकर यहां तक कह रहा है साढ़े सात। उसके बाद कहता है बी सी पांच, बी से सी तक पांच बोल रहा है, ये पांच बोल रहा है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, अगर यहां से यहां साढ़े सात है, यहां से यहां पांच है, तो इधर ढाई ना हो जाएगा, ये ढाई हो गया यहां से यहां तक। अब हमें कहता है ए बी और ए सी का रेशियो बताओ, ए बी अनुपात ए सी क्या होगा ये बताना है।
तो सुनिए एक बात, एक बात सुनिए, आप गड़बड़ाएंगे यहाँ पर, गड़बड़ाना नहीं है। ये वाला जो हमारा है ना, ये कोण के समद्विभाजक आया है। तो आपको पता है हम बी से लेकर समद्विभाजक तक जाते थे, फिर सी से डी तक समद्विभाजक तक जाते थे। आप कंफ्यूज मत होइएगा। मान लीजिए अंतः कोण में रहता है और यहाँ डी है, ए बी सी, तो एक शीर्ष से डी तक जाते थे यानी समद्विभाजक वाला बिंदु तक, और इससे भी आते थे वहीं तक, सी से भी, तो बी से जाना है डी तक, तो यहाँ से यहाँ साढ़े सात हो जाएगा। अब देखो हमारा जो हो जाएगा वो साढ़े सात, कहाँ से कहाँ तक, बी से डी तक साढ़े सात, और उसके बाद हमें जो चलना है फिर चलना है दूसरे शीर्ष से, त्रिभुज के ये दो शीर्ष यहाँ पर हैं, तो एक शीर्ष से डी तक और फिर दूसरा से भी डी तक, यानी दो दशमलव पाँच। तो यहाँ से पहले यहाँ तक गए थे तो पहले इधर चलेंगे, अब ए बी अब बट्टा यही वाला ए बी और ये हमारा ए सी है ना। ये, ये जो है, ये जो समद्विभाजक आता है इस भुजा को उसी अनुपात में बांटता है जिस अनुपात में बाकी दो भुजा होता है, ए बी और ए सी हो गया। अब दशमलव से दशमलव कट गया, अब 25 से 25 से कहीं 25, अब 25 तीन पचहत्तर, यानी तीन अनुपात एक कहेंगे हम ए बी अनुपात ए सी को। दोस्तों ए बी और ए सी का जो रेशियो हुआ वो तीन अनुपात एक का हुआ, जबकि अंतः था, अंतः समद्विभाजक था तो दो अनुपात एक आया था, याद है। चलिए अब बढ़ते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन को आप समझ गए हैं कि कोण के समद्विभाजक सामने वाले भुजा को जिस पर वो जाता है उसी अनुपात में बांटता है जिस अनुपात में बाकी दो गो भुजा होता है, है ना। तो बढ़ते हैं अगले टाइप को देखते हैं, और बहुत ही मजेदार फिर अगला टाइप है। अब दोस्तों अब चलते हैं और समझते हैं कि त्रिभुज में कुछ अंदरूनी बातों को। ये त्रिभुज एबीसी है और इसमें अगर माध्यिका खींचते हैं, माध्यिका के कटान बिंदु आपका केंद्रक होता है, याद होगा। इधर से भी माध्यिका खींच सकते हैं, इधर से। माध्यिका का मतलब है कि सामने वाली भुजा को दो बराबर भाग में बांट दे, है ना। तो यहां जो बिंदु है ना, इस शीर्ष से अगर दूरी दो रहता है तो इस शीर्ष से दूरी एक हो जाता है, यानी ये रेशियो होता है, मतलब यहां से केंद्र से भुजा तक आने के लिए एक ही होता है। यहां से यहां, इसको थोड़ा इधर लिखिए तो अच्छा लगेगा, हाँ, यहां से यहां तक अगर दो है, यहां से यहां तक की लंबाई दो, तो यहां से यहां एक होता है। उसी तरह इस पर से खींचिएगा तो इधर शीर्ष के तरफ से चलना है, कोना के तरफ से, अगर दो रहेगा तब इधर एक रहेगा। उसी तरह इधर से चलेंगे, माध्यिका खींचने से ऐसा होता है, माध्यिका से, ठीक है, ये माध्यिका है। अब यहां से ये डी हो गया था, ई, ई बना देते हैं, इसे एफ बना देते हैं। तो यहां से यहां तक अगर दो रहेगा, शीर्ष के तरफ से दो बिंदु तक, और इधर रहता है उसकी लंबाई एक। यानी दोस्तों हम कह सकते हैं यहां पर ए से ओ, ए से ओ और बट्टा ओ से डी, ठीक है। उसी तरह हम लिख सकते हैं आगे, क्या लिख सकते हैं, बी से ओ, बी से ओ गए और फिर ओ से ई बराबर वही रेशियो होता है सी से ओ, सी से ओ और फिर ओ से कहाँ एफ। और ये जो रेशियो होता है देखो इस शीर्ष वाला ऊपर लिखे हैं, देखो ए ओ फिर बी ओ फिर सी ओ सब ऊपर लिखे हैं। तो शीर्ष से जब चलते हैं उस बिंदु तक, केंद्रक तक, तो दो और इधर जो बचता है वो एक, यानी सब नीचे वाला एक एक रेशियो में रहेगा तो ऊपर वाला दो दो रहेगा। अब इसको पढ़ने से क्या फायदा और कैसा सवाल आपसे पूछा जाएगा ये हम आपको बताते हैं। पहले तो इतना बात आप समझ गए हैं तो समझ लीजिए कि अगर आपसे कह देगा कि अगर त्रिभुज एबीसी में किसी माध्यिका की लंबाई, किसी माध्यिका की लंबाई आपको दे देगा कि माध्यिका एडी है, एडी एक माध्यिका है और उसकी लंबाई 9 सेंटीमीटर है, तब आपसे यहाँ ओ दे देगा और कहेगा कि ए ओ का मान बताइए। आपसे कह देगा कि ए ओ बराबर कितना होगा, तो आपको करना है कि ए ओ और रेशियो ओ डी का जो हमारा है वो दो अनुपात एक का है, यानी यहाँ से यहाँ दो और यहाँ से यहाँ एक। अब देखिए टोटल दिया 9 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक 9, यानी यहाँ से यहाँ तक मिलाते हैं तो दो और एक कितना होता है, अनुपात में तीन होता है, जबकि रियल में 9 सेंटीमीटर बोला गया तो अनुपात एक का वैल्यू तीन सेंटीमीटर हो गया, तीन तिहाई नौ। अब एक का वैल्यू तीन, तो ए ओ पूछा गया तो एक का वैल्यू तीन, तो तीन दूना छः सेंटीमीटर, यानी इधर आपका छः होगा और इधर आपका तीन होगा, तभी तो ये पूरा छः आ तीन नौ हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस पर क्वेश्चन कैसा होगा देखते हैं। दोस्तों हमारा सवाल कहता है ए डी एक त्रिभुज एबीसी की माध्यिका यानी मीडियन है, ओ उसका केंद्रक है और ए ओ बराबर 10 सेंटीमीटर, तो ओ डी की लंबाई क्या होगी। कहता है सवाल क्या जानते हैं, सवाल कहता है कि ए डी एक त्रिभुज एबीसी की माध्यिका है, त्रिभुज एबीसी की माध्यिका, त्रिभुज ए बी सी इसकी माध्यिका है, ओ उसका केंद्रक है। ए डी एक माध्यिका है और ओ जो है ना ओ उसका केंद्रक है। अब कहता है अच्छा केंद्रक किसको कहते हैं, माध्यिका के, तीनों माध्यिका के कटान बिंदु को। अब कहता है ए ओ बराबर 10 सेंटीमीटर, यहां से यहां 10 दिया है, सोचिए आप ही अगर ये 10 है तो इधर 5 ना हो जाएगा, हो जाएगा। कहता है ओ डी की लंबाई, ओ से लेकर डी तक की लंबाई, भैया ओ डी बराबर हो जाएगा आपका 5 सेंटीमीटर। काहे कि इतना रहता है दो तो इतना होता है एक, और जब इतना है 10 तो इतना होगा 5, आधा हो जाता है, नहीं हो गया।
अगर आपसे पूरा पूछ लेता, इतना दिया था, अब पूरा पूछता तो ये दस आई निकाल लेते पाँच, और दस प्लस पाँच हो जाता पंद्रह। यानी हमें अगर पूछता कि ए डी बराबर कितना, तो हम कहते कि पंद्रह सेंटीमीटर आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले सवाल को। दोस्तों अगला सवाल है, कहता है यदि त्रिभुज एबीसी का केंद्रक जी है और 12 सेंटीमीटर लंबी है, माध्यिका एडी है, 12 सेंटीमीटर लंबी माध्यिका एडी है, तो एजी का मान क्या होगा? कहता है त्रिभुज एबीसी का केंद्रक जी है, त्रिभुज एबीसी का केंद्रक जी है, ए बी सी, इसका केंद्रक जो बोला है वो बोला है कि उसका नाम जी है, और कहता है 12 सेंटीमीटर लंबी माध्यिका एडी, 12 सेंटीमीटर लंबी माध्यिका एडी, यानी ए से लेकर डी तक 12 है, 12 है, तो पक्का है क्या, इधर 8 हो जाएगा और इधर 4 हो जाएगा यहां से यहां तक, क्योंकि इधर दुगना रहता है, इधर वाला से ये 4, ये 8, तो 8 4 12 हो जाएगा। कहता है ए जी का मान क्या होगा, ए से लेकर जी तक हो गया ना, ए जी बराबर कितना हो गया हमारा, 8 सेंटीमीटर हो गया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये सवाल बहुत अच्छा लगा होगा और एक बहुत ही शानदार सवाल और देख लेते हैं। ये जो सवाल आप पढ़ने जा रहे हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में इसको पूछना ही पूछना है। सवाल क्या कहता है, एक त्रिभुज में उसके केंद्रक से शीर्ष की दूरी क्रमशः 4 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर है, तदनुसार उसकी माध्यिका की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो ये बहुत ही जबरदस्त सवाल है, इसलिए चलिए इसे समझते हैं अच्छे से। कहता है एक त्रिभुज में उसके केंद्रक से शीर्ष की दूरी क्रमशः 4, 6, 8 है, है ना, शीर्ष की दूरी। दोस्तों ये देखिए ए बी सी एक त्रिभुज है, केंद्रक कब होता है, माध्यिका के कटान बिंदु ही तो केंद्रक होता है। मान लीजिए A D B C F, ठीक है, ये हो गया माध्यिका के कटान बिंदु, ये केंद्रक, ये तीनों माध्यिका। माध्यिका का काम है सामने वाली भुजा को दो बराबर भाग में बांटना। अब कहता है केंद्रक से शीर्ष की दूरी क्रमशः 4, 6, 8, कितना कितना, 4, 6, 8। एक बात पता है, शीर्ष से केंद्रक से शीर्ष की दूरी बोला है, शीर्ष इधर हुआ, आ कहता केंद्रक से भुजा की दूरी तो इधर चलते, लेकिन केंद्रक से शीर्ष की दूरी 4, केंद्रक से शीर्ष की दूरी 6, केंद्रक से शीर्ष की दूरी 8, तीनों तरफ बोला है। अच्छा ये 4 था तो आपको पता है शीर्ष से दूर रहता है तो इधर एक आता है, तो इधर 4 है तो इधर दो ना हो जाएगा, यानी एडी जो माध्यिका हो गया हमारा 4 प्लस दो छह सेंटीमीटर का हो गया। दोस्तों उसी तरह अगर शीर्ष से बात करें, केंद्र से शीर्ष की दूरी अगर ये 8 है, ये 8, तो इधर उसका आधा होता है ना 4, तब पूरा हो गया हमारा बी ई जो हो गया वो 8 प्लस 4 कितना हो गया, 12 सेंटीमीटर हो गया।
अब ये देखिए, ये वाला ये वाला अगर छह दिया हुआ है तो इसका आधा इधर हो गया, क्योंकि बोला है केंद्रक से शीर्ष की दूरी, शीर्ष ये हुआ तीन गो, ये तीन गो शीर्ष हुआ, आ ये भुजा हुआ, भुजा कहता तो इधर चलते, लेकिन कहा केंद्रक से शीर्ष की दूरी छः, तो ये छः है तो इधर तीन हो जाएगा, यानी पूरा हो जाएगा हमारा सी एफ जो हो जाएगा वो छः प्लस तीन यानी नौ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया कि छः बारह नौ तीनों माध्यिका की लंबाई हो गया। दोस्तों इसी में अगर सवाल में ये कहता, ये तो सवाल का हो गया, अगर इसी में आपसे ऐसे पूछ लेता, सुनिए, आपसे ये कह देता कि उसके केंद्रक से भुजा की दूरी, इस टाइप से भी पूछ लिया जाएगा सवाल आपसे। देखिए केंद्रक कब होगा, माध्यिका के कटान बिंदु A B C D E F, ठीक। अब कहता केंद्रक से उसके भुजा की दूरी चार छः आठ है, किधरों ले लेते, अरे इधर इधर कोनो कहीं से शुरू करो कोई दिक्कत नहीं है। यहां से मान लेते इसको चार, यहां से इसको मान लेते छह। अगर कहता केंद्र से भुजा की दूरी कहता, ये जो सवाल पढ़े थे अभी इसमें कहा केंद्रक से शीर्ष की दूरी, लेकिन अगर कहता केंद्रक से भुजा की दूरी छह, केंद्रक से भुजा की दूरी आठ, ऐसा होता तो ये चार होता तो इसका दुगना ऊपर आठ होता, ये छह होता तो इसका दुगना इधर बारह होता, और ये आठ होता तो इसका दुगना इधर सोलह होता। तो हमारा एक निकल जाता आठ चार बारह, एक माध्यिका निकल जाता सोलह आठ चौबीस, एक माध्यिका निकल जाता बारह छः अट्ठारह, यानी ये हो जाता उसकी माध्यिका की लंबाई बारह चौबीस अट्ठारह। ये कब होता, जब हमें कहता केंद्रक से भुजा की दूरी कहता तब। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइए। आपने त्रिभुज के पार्ट आठ तक देख चुका है, आप एक फेयर कॉपी बनाइए और पार्ट वन से, हाँ Geometry मैंने लाइन एंगल से शुरू किया है तो लाइन एंगल से भी आपको पढ़ना जरूरी है। फेयर वाला कॉपी बनाइए और सारे पार्ट बाय पार्ट उसको नोट करते चलिए, हम Geometry आपको सिखा देंगे, विश्वास रखिए मुझ पर। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, और बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिएगा, इससे क्या होगा कि जब भी हम वीडियो डालेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और उस वीडियो को सबसे पहले आप देख पाएंगे। Thank you.